दोस्तों, Utkarsh Small Finance Bank के तरफ से बिहार, झारखण्ड और मध्य प्रदेश के लिए सात अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो इस वैकेंसी की पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और दोस्तों, अगर आप लोग पहली बार इस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों, Utkarsh Small Finance Bank की तरफ से सात अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। पहला जो पोस्ट है वो है आपका ट्रेनिंग क्रेडिट ऑफिसर का, और इस पोस्ट के लिए जो मैक्सिमम एज रखा गया है वो आपका 28 साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है। इस पोस्ट के लिए फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, दूसरा जो पोस्ट है वो है आपका ट्रेनिंग कस्टमर सर्विस ऑफिसर, और इस पोस्ट के लिए भी मैक्सिमम एज 28 साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी ट्वेल्थ क्वालिफिकेशन रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरा जो पोस्ट है वो है आपका क्रेडिट ऑफिसर का, और इस पोस्ट के लिए जो मैक्सिमम एज रखा गया है वो आपका बत्तीस साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू ही रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए कम से कम आपके पास छः माह का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, चौथा जो पोस्ट है वो है आपका रिलेशनशिप ऑफिसर का, और इस पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज बत्तीस साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों, असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर पोस्ट की बात करें तो इस पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज चौंतीस साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी आपके पास कम से कम चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों, अगला जो पोस्ट है वो है आपका ब्रांच मैनेजर का, और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका मैक्सिमम छत्तीस साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू ही रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए कम से कम आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों, अगला जो पोस्ट है वो है आपका डिविजनल मैनेजर का, और इस पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज अड़तीस साल रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए भी क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू ही रखा गया है, और इस पोस्ट के लिए कम से कम आपके पास सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी Microfinance या फिर बैंकिंग सेक्टर में काम करने का। दोस्तों, अगर हम इसके इंटरव्यू डेट और एड्रेस की बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का पहला एड्रेस है वह है आपका पटना बिहार का। दोस्तों, दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका भागलपुर का। अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका मुजफ्फरपुर का। दोस्तों, अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका गया का। नेक्स्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका औरंगाबाद का। दोस्तों, अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका पूर्णिया का। दोस्तों, अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका छपरा का। अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका सासाराम का। नेक्स्ट जो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका बेगूसराय का, और लास्ट जो आपका इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका दरभंगा का। दोस्तों, अगर हम इसके इंटरव्यू डेट की बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का डेट है वह है आपका तेरह नवंबर दो हज़ार इक्कीस। दोस्तों, या तो आप इंटरव्यू एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर को आसानी से नोट कर सकते हैं, नहीं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको हमारे फेसबुक पेज का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों, फेसबुक पेज के माध्यम से आप इस पंपलेट को फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं झारखण्ड वालों की।
दोस्तों, झारखण्ड वालों के लिए भी सात अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, इस पोस्ट के लिए जो आपका पहला इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका रांची का। दोस्तों, दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका हजारीबाग का। तीसरा जो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका गिरिडीह झारखंड का। चौथा जो दोस्तों इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका दुमका का। दोस्तों, पांचवा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका डाल्टनगंज का। और लास्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका जमशेदपुर झारखंड का। दोस्तों, अगर हम इसके इंटरव्यू डेट की बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का डेट है वह है आपका तेरह नवंबर 2021। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश वालों की। दोस्तों, मध्य प्रदेश वालों के लिए भी सात अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, अगर हम इसके इंटरव्यू एड्रेस की बात करें तो आपका जो पहला इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका जबलपुर का। दोस्तों, अगला जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका शांता का। दोस्तों, लास्ट जो इंटरव्यू का एड्रेस है, है वह है आपका छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश का। दोस्तों, अगर हम इसके इंटरव्यू डेट की बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का डेट है वह है आपका तेरह नवंबर 2021।